दोस्तों, अगर आप भी axis Bank का यहाँ पर life time free credit card apply करना चाहते हैं तो आज आपने बिल्कुल सही वीडियो पर क्लिक किया है, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि किस प्रकार से आप axis Bank का यहाँ पर एक life time free credit card कैसे अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों Axis Bank के तीन क्रेडिट कार्ड ऐसे हैं जिनका नाम यहाँ पर मार्केट में बना ही रहता है। दोस्तों यहाँ पर Axis Bank का जो पहला क्रेडिट कार्ड है neo credit card, दूसरा Axis Bank का my zone credit card और तीसरा Axis Bank का फ्लिपकार्ट क्रेडिट कार्ड। दोस्तों यहाँ पर ये क्रेडिट कार्ड ऐसे हैं जो यहाँ पर पॉपुलर क्रेडिट कार्ड है और इनको यहाँ पर आप बहुत ही आसान तरीके से बनवा भी सकते हो और इनके बेनिफिट भी बहुत तगड़े हैं। तो दोस्तों यहाँ पर इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Axis Bank का neo credit card जो कि यहाँ पर अभी कुछ समय के लिए लिमिटेड पीरियड ऑफर के लिए लाइफ टाइम फ्री देखने को मिल रहा है, तो उसे आप कैसे अप्लाई कर सकते हो, क्या क्या उसके बेनिफिट होने वाले हैं, क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, क्या क्या डॉक्यूमेंटेशन और कैसे उसे आप अप्लाई कर सकते हो, उसी का कंप्लीट प्रोसेस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। अगर आप यहाँ पर इसके जो एलिजिबिलिटी, डॉक्यूमेंटेशन और बेनिफिट नहीं जानना चाहते हैं तो स्किप करके आप डायरेक्ट यहाँ पर अप्लाई करने के प्रोसेस की ओर जा सकते हो। अप्लाई करने की डायरेक्ट लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, उस लिंक पर क्लिक करके अगर आप अप्लाई करते हो तो आपका कार्ड अप्रूव होने के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। तो दोस्तों आप बढ़ते हैं वीडियो में मेन प्रोसेस की ओर। तो दोस्तों हम आ गए Axis Bank की ऑफिशियल वेबसाइट पर, जहां पर दोस्तों आप देख सकते हो कि Axis Bank हमें और भी प्रकार के क्रेडिट कार्ड प्रोवाइड करता है, जैसे कि Axis bank Indian oil के Axis Bank Credit Card, ठीक है, Axis Bank का rewards credit card, Axis Bank का यहाँ पर Magnus credit card, Axis bank का यहाँ पर Vistara credit card, Axis bank का विस्तारा सिग्नेचर क्रेडिट कार्ड, यानी काफी प्रकार के Axis Bank हमें क्रेडिट कार्ड प्रोवाइड करता है। बट दोस्तों उनमें से पॉपुलर क्रेडिट कार्ड जो थे मैंने आपको तीन बताई दिए हैं, उनमें से हम एक क्रेडिट कार्ड जो अभी लाइफ टाइम फ्री ऑफर में देखने को मिल रहा है उसको अप्लाई करने वाले हैं, neo credit card को। और दोस्तों Axis Bank का my zone credit card भी बेस्ट है यहाँ पर, उसको भी आप अप्लाई कर सकते हो, बट वो अभी यहाँ पर लाइफ टाइम फ्री नहीं है, वो कभी कभी ऑफर में चलता है। बट दोस्तों अभी के लिए neo credit card चल रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर Flipkart Axis bank credit card की बात करूं तो वो आपको बहुत ही आसान तरीके से मिल जाता है, बट उसका कुछ चार्जेस देना पड़ता है, पाँच सौ रुपये एनुअल फीस, पाँच सौ रुपये ज्वाइनिंग फीस, बट वो भी आप एक साल के लिए वेव ऑफ कर सकते हो, यानी कि आपको छूट मिल जाएगी। उसमें welcome voucher का देखने को ऑफर मिलता है, उसमें आपको यहाँ पर पाँच सौ रुपए का जो फ्लिपकार्ट का welcome voucher देखने को मिल जाता है, जिसमें आप पाँच सौ रुपए की छूट प्राप्त कर सकते हो और उसमें पाँच परसेंट अनलिमिटेड कैशबैक देखने को मिल जाता है। तो उसकी आप यहाँ पर जो एनुअल फीस है, ज्वाइनिंग फीस है, वो रिकवर कर ही सकते हो अगर आप फ्लिपकार्ट से ज़्यादा शॉपिंग करते हो, क्योंकि पाँच परसेंट कैशबैक बहुत होता है जो कि सभी प्रोडक्ट्स पे आपको देखने को मिलता है। बस आपको Axis Bank के उस Flipkart Axis bank credit card से पेमेंट करना होता है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर हम बात कर लेते हैं अपने मेन क्रेडिट कार्ड पर, जिस पे हम अभी बात कर रहे हैं neo credit card की ओर। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो कि neo credit card के मैं नो मोर पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर आपके इसको सबसे पहले बेनिफिट काउंट करा देता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहला बेनिफिट तो आप देख ही सकते हो, चालीस परसेंट ऑफ ऑन जोमेटो पे देखने को मिल रहा है हमें। यहाँ पर दोस्तों अगर आप यहाँ पर इससे कोई भी ऑर्डर करते हो जोमेटो से क्रेडिट कार्ड से, तो मैक्सिमम एक सौ बीस रुपए का एक ऑर्डर पे कैशबैक ले सकते हो। मिनिमम ऑर्डर दो सौ रुपए का आपको करना होता है। यहाँ पर कूपन कोड भी इन्होंने दिया है, तो चालीस परसेंट ऑफ ऑन जोमेटो पर देखने को मिलता है अगर इस क्रेडिट कार्ड को बनवा लेते हो। पांच परसेंट ऑफ मिल जाता है यूटिलिटी बिल पेमेंट पर अमेजॉन की तरफ से, मतलब अमेजॉन से अगर आप बिल पेमेंट करते हो इस क्रेडिट कार्ड की मदद से तो यहाँ पर आपको पांच परसेंट ऑफ देखने को मिलता है। जैसे कि यहाँ पर Broadband recharge, payment, DTH recharge, इस तरीके से अमेजोन पे से अगर करते हो तो आपको यहाँ पर कैशबैक देखने को मिल जाता है। एक सौ पचास रुपये का पर मंथ में कैशबैक ले सकते हो, मिनिमम यहाँ पर तीन सौ रुपये स्पेंड करने होते हैं। और दोस्तों यहाँ पर आपको और भी ऑफर देखने को मिलते हैं, जैसे कि यहाँ पर Blinkit, Myntra, book my show पर भी आपको कैशबैक मिलता है इस क्रेडिट कार्ड की मदद से। दस परसेंट ब्लिंकिट पर देखने को मिलता है, ठीक है। मिंत्रा पे डेढ़ सौ रुपये का ऑफर देखने को मिल जाता है अगर मिनिमम आपको यहाँ पर एक सौ जो एक हज़ार रुपये की शॉपिंग करनी होती है, नौ सौ निन्यानवे की यानी कि। और दोस्तों दस परसेंट ऑफ मिल जाता है बुक माई शो पे कोई सा भी मूवी टिकट यहाँ पर आप परचेस करते हो तो। तो इस तरीके से ऑफर बेस्ट देखने को मिलते हैं। और यहाँ पर डाइनिंग डिलाइट का ऑफर भी देखने को मिलता है इस क्रेडिट कार्ड पे, यानी कि Axis Bank के जो पार्टनर रेस्टोरेंट है उन पर अगर यहाँ पर परचेस करते हो, ठीक है, तो वहाँ पर आपको पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट देखने को मिल जाता है। मैक्सिमम पाँच सौ रुपये, मिनिमम ऑर्डर वैल्यू पंद्रह सौ रुपये की होती है। तो दोस्तों इस तरीके से आपको इसमें ढेरों सारे बेनिफिट देखने को मिलते हैं जो कि मैंने मेन मेन काउंट करा दिए हैं। और दोस्तों फीस एंड चार्जेस की बात करें, अगर मान लीजिए किसी रीजन की वजह से आपको एक कार्ड ऑफर में नहीं मिलता है, लाइफ टाइम फ्री नहीं मिलता है, गलती से आपसे अप्लाई हो जाता है बट आप चेक नहीं कर पाते हो, तो दोस्तों यहाँ पर आपको ढाई सौ रुपये एनुअल फीस, ढाई सौ रुपये ज्वाइनिंग फीस देनी होती है। बट दोस्तों ज़्यादा नहीं है। अगर बात करूँ मैं Flipkart Axis bank credit card या फिर कोई अदर क्रेडिट कार्ड की जो कि यहाँ पर लाइफ टाइम फ्री नहीं है, उनकी फीस यहाँ पर पाँच सौ रुपये प्लस तो जाती ही है नॉर्मल क्रेडिट कार्ड की। बट यहाँ पर फिर भी ये ढाई सौ रुपये ले रहा है, बहुत अच्छी बात है। जो कि फर्स्ट ईयर नील भी नील भी है, यानी एक साल में कुछ नहीं देनी है पहले साल, दूसरे साल से आपको ढाई सौ रुपये देने होते हैं। वैसे तो life time free credit card है, अभी के लिए अगर आप अप्लाई कर लेते हो। मैं आपको बता दूंगा कि आपको कैसे पता करना है कि ये जो है लाइफ टाइम फ्री है या नहीं है। मैं आपको बता देता हूँ, जब आप इसे अप्लाई करोगे तो लास्ट में कार्ड सेलेक्ट करने का ऑप्शन आता है, वहां पर आपको साफ साफ क्रेडिट कार्ड देखने को सेलेक्ट करने को जब आप जाते हो तो उस क्रेडिट कार्ड के नीचे ही वहीं पर लिखा होता है joining fees zero, annual fees zero, उसको पढ़ लेना है, तभी आपको उसको सेलेक्ट करके प्रोसीड हो जाना है। अब दोस्तों यहाँ पर अगर add on card joining fees की बात करूँ तो वो भी नील है, add on card annual fees है वो नील है, यहाँ पर कार्ड रिप्लेसमेंट फीस भी नील है, यानी काफ़ी प्रकार के हमें इसमें वेव ऑफ देखने को मिल जाते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से मैंने इसके आपको चार्जेस भी बता दिए हैं। अब बात करें यहाँ पर डॉक्यूमेंटेशन और एलिजिबिलिटी की, तो एलिजिबिलिटी की बात करूँ तो जो भी कार्ड अप्लाई कर रहा है इस क्रेडिट कार्ड को, उसकी एज यहाँ पर कार्ड होल्डर की मिनिमम अट्ठारह मैक्सिमम सत्तर साल होनी चाहिए, ठीक है। और दोस्तों एड ऑन कार्ड होल्डर यहाँ पर कम से कम पंद्रह साल होना चाहिए। और दोस्तों आप यहाँ पर भारतीय नागरिक है या फिर भारत से बाहर रहते हो तब भी आप इस क्रेडिट कार्ड को अप्लाई कर सकते हो। और दोस्तों यहाँ पर डॉक्यूमेंटेशन की बात करूँ तो यहाँ पर आप पैन कार्ड की फोटोकॉपी या फिर फॉर्म नंबर सिक्सटीन दे सकते हो, ठीक है। प्रूफ ऑफ इनकम की बात करूँ तो लेटेस्ट पे स्लिप या फिर आप फॉर्म नंबर सिक्सटीन या फिर IT return भी दे सकते हो। अगर रेजिडेंस प्रूफ की बात करूँ तो यहाँ पर आप driving licence, electricity bill, landline, telephone bill number भी दे सकते हो। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर आपको बेनिफिट, ठीक है, डॉक्यूमेंटेशन, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सब काउंट करा दिया है। अब आते हैं यहाँ पर कैसे इसे अप्लाई करना है, तो अप्लाई करने के प्रोसेस की ओर बढ़ते हैं। लेकिन दोस्तों उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो में पहली बार आए तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को प्रेस कर दो, क्योंकि दोस्तों आपको हमारे चैनल पर इसी प्रकार की वीडियो देखने को मिलती रहती है। अब दोस्तों यहाँ पर इस क्रेडिट कार्ड को अप्लाई करने की डायरेक्ट लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, उस लिंक पर क्लिक करोगे जैसे ही तो आप इस पेज पर पहुंच जाओगे, जो कि मैं यहाँ पर प्रोसेस में दिखाने वाला हूँ।
दोस्तों हम आ गए हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर। दोस्तों आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगी, उस लिंक पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो वहाँ पर आपको अपनी बेसिक डिटेल भरकर जैसे ही आप सबमिट के बटन पर क्लिक करोगे तो दोस्तों आप कुछ इस प्रकार की वेबसाइट पर रिडायरेक्ट कर दिए जाओगे। तो दोस्तों यहाँ पर आप इस क्रेडिट कार्ड को अप्लाई करने का आपका प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है।
ठीक है, तो दोस्तों हमारे सामने इस तरीके का पेज आ गया। अब ये पूछा है are you an existing Axis Bank customer. तो दोस्तों ये पूछा है कि आपका खाता Axis Bank में है या नहीं है। तो दोस्तों हमारा तो नहीं है, तो हम तो नो करेंगे। अगर दोस्तों मान लीजिए आपका खाता है तो आप यस करना। तो मैं दोनों का आपको दिखा देता हूँ कि अगर हम हमारा खाता है, हम यस पे क्लिक करते हैं तो क्या आता है। तो अगर हमारा खाता है, हम यस पे क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आप मोबाइल नंबर या कस्टमर आईडी के द्वारा इसमें यहाँ पर इसमें आगे बढ़ जाओगे। ठीक है, तो हम मोबाइल नंबर के लिए यहाँ पर मोबाइल नंबर डालना है आपको, डेट ऑफ बर्थ डालनी है, पैन नंबर और ये कैप्चा कोड यहाँ डालकर नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। और कस्टमर आईडी के लिए अगर करते हो तो कस्टमर आईडी डालनी है, मोबाइल नंबर नहीं डालना है। ठीक है, date of birth, PAN card, enter captcha, next बढ़ जाओगे। तो दोस्तों हम तो फिलहाल अभी बैक हो जाते हैं क्योंकि हमारा खाता नहीं है। अगर आपका खाता है तो ये डिटेल आपको डालनी होगी। ठीक है, Axis Bank में अगर आपका खाता है। इससे आगे का प्रोसेस सेम रहेगा दोनों का, चाहे आपका अकाउंट हो या ना हो। ठीक है, तो हमारे पास नहीं अकाउंट, नो पे क्लिक कर देते हैं। अब नो वाले में आपको यहाँ पर मान लीजिए आपका खाता नहीं है तो इस तरीके का आपको मोबाइल नंबर डालना है, यहाँ पर पैन नंबर डाल देना है, PAN card number, pin code डाल देना है, नेट एनुअल इनकम डाल देनी है, कितनी भी है, जितनी भी आपकी इनकम है, कैप्चा कोड डाल देना, नेक्स्ट पे बढ़ जाना है आगे। तो दोस्तों यहाँ पर हमने सारी डिटेल डाल दी है। उसके बाद हम नेक्स्ट के बटन पे यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। दोस्तों अब यहाँ पर आपको अपना नाम डाल देना है जो भी आपके आधार कार्ड पे है। यहाँ पर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पर टाइटल सेलेक्ट कर लेना है, मिस्टर मिसेज जो भी है, ठीक है, जेंडर सेलेक्ट कर लेना है, मेल या फीमेल, ठीक है, जो भी है। और दोस्तों यहाँ पर आप कार्ड पे क्या नाम चाहते हो, वो कार्ड पे जो नाम चाहते हो आप क्रेडिट कार्ड पे प्रिंट होकर आए वो यहाँ पर डाल देना है। आपको अपनी मदर का नाम डाल देना है, फादर का नाम डाल देना है। यहाँ पर दोस्तों आपको अपना मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट कर लेना है, आप मैरिड है या सिंगल है। यहाँ पर आपको एंटर रेजिस्टेंस एड्रेस डाल देना है कि मतलब जहाँ पर आप रहते हो वहाँ का आपने एड्रेस डाल देना है। नीचे आपको अपना एंटर ऑफिस का एड्रेस डाल देना है। और दोस्तों यहाँ पर नीचे आपको ये पूछा जा रहा है कि आप कार्ड अपने ऑफिस पर रिसीव करना चाहते हो या आप अपने रेजिस्टेंस एड्रेस पे करना चाहते हो, यानी कि जो आपका घर का एड्रेस है जहाँ आप रहते हो, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है दोनों में से एक, और ईमेल आईडी डाल देनी है और नीचे चेक बॉक्स पे क्लिक करके नेक्स्ट पे आगे बढ़ जाना है। तो दोस्तों हमने सारा एड्रेस डाल दिया है, उसके बाद हम नेक्स्ट पे आगे बढ़ जाते हैं। तो दोस्तों हम जैसे ही नेक्स्ट पे आगे बढ़ते हैं तो दोस्तों आप देख सकते हो कि यहाँ पर दो ऑप्शन पूछ रहा है कि आपका एम्प्लॉयमेंट का नेचर क्या है, सैलरीड है या फिर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं। तो दोस्तों अगर आप सैलरीड हैं तो आपको अपने सैलरी की डिटेल यहाँ पर डाल देनी है अपनी कंपनी से रिलेटेड, ठीक है। और दोस्तों अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं तो आपको अपने सेल्फ एम्प्लॉयड से रिलेटेड यहाँ पर डिटेल डाल देनी है, अपनी कंपनी का नेम, अपना ओनरशिप टाइप, ठीक है, कितना साल को आपके बिजनेस को हो गया, सबको डाल देना है जो जो चीज़ यहाँ पर पूछी जा रही है। तो दोस्तों हमारे केस में सैलरीड है तो हम सैलरीड पे सेलेक्ट करके अपनी कंपनी की डिटेल वगैरह डाल देते हैं जो भी इससे रिलेटेड पूछी जा रही है यहाँ पर, ठीक है। और कितना टाइम से आप जॉब कर रहे हो ये सब चीज़ें पूछी जाएंगी, तो हम अपनी डिटेल डाल के नेक्स्ट पे आगे बढ़ जाते हैं। तो दोस्तों हम जैसे ही नेक्स्ट पे आगे बढ़ते हैं तो आप देख तो देख सकते हो कि हमारे सामने neo credit card का ऑफर आ गया है, ठीक है। Zero joining fees, annual fees.
दोस्तों इस तरीके से हमें कार्ड सेलेक्ट करने के लिए पूछा जा रहा है कि आप कौन सा कार्ड चाहते हो। यहाँ पर हमें और भी प्रकार के कार्ड देखने को मिल रहे हैं, जैसे इंडियन ऑयल Axis Bank का, ठीक है, ये रुपये का वेरिएंट है। और यहाँ पर Axis Bank का my zone credit card भी देखने को मिल रहा है। और दोस्तों यहाँ पर आप रिवॉर्ड्स वाला Axis Bank का क्रेडिट कार्ड भी देखने को मिल रहा है। लेकिन दोस्तों हमारे केस में क्या हमें न्यू वाला लेना है, तो हम दोस्तों न्यू वाले पर चलते हैं और दोस्तों इस कार्ड को यहाँ पर हम सेलेक्ट कर लेते हैं और नीचे नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कर देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हम अपना कार्ड को सेलेक्ट करके जैसे ही नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करते हैं तो हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी चला जाता है। तो दोस्तों वो ओटीपी हम यहाँ पर डाल देते हैं और नीचे दोनों कंडीशन पर टिक करके सबमिट पर क्लिक कर देते हैं। तो दोस्तों जैसे ही आप ओटीपी डाल के सबमिट पर क्लिक करते हो तो हमारे सामने कुछ इस प्रकार का मैसेज आ जाता है, thank you your for interest application processing has been, और नीचे यहाँ पर हमारा जो है एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर भी हमें शो कर दिया जाता है। इस एप्लीकेशन नंबर के द्वारा ही हम ट्रैक कर पाएंगे कि हमारा क्रेडिट कार्ड की पोजीशन क्या है, मतलब कितने दिनों के अंदर अप्रूव्ड हो रहा है, कैसे कैसे उसकी पोजीशन है, कितने दिन के अंदर हमारे घर पर आ जाएगा। दोस्तों इसको आपको कॉपी कर लेना है या फिर ये आपके मैसेज के द्वारा भी आपके जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर मैसेज के द्वारा भी भेज दिया जाएगा, ठीक है। तो अब हमारे नंबर पर भी आ गया है, मैं आपको दिखा देता हूँ कि मैसेज में ये कैसे आता है। तो दोस्तों देख सकते हो कि हमारे पास ये मैसेज भी आ गया है कि thank you for applying for an Axis Bank new credit card, ठीक है, with application ID, application ID है और एसएमएस के द्वारा ही आपको कंफर्म में हो जाएगा कि आपके एप्लीकेशन का स्टेटस क्या है, ठीक है, ये बता रहे हैं, ठीक है। वैसा आप चेक भी कर सकते हो ऑनलाइन डालकर, ठीक है। आपको बस ऑनलाइन डाल लेना है कि Axis bank credit card application tracker, ठीक है, इस तरीके से डाल के आप वहाँ पर अपना मोबाइल ये रेफरेंस नंबर डाल देना है, आपका एप्लीकेशन नंबर, और ट्रैक कर पाओगे। तो दोस्तों इस तरीके से ही बस आपका ये मैसेज आ जाता है, आपका प्रोसेस यहाँ पर सबमिट हो जाता है और आपको बता देते हैं कि क्या क्या पोजीशन है और आपकी वीडियो केवाईसी भी यहाँ पर कंप्लीट करा लेते हैं।
तो दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि जब आपका ये नंबर आ जाता है एप्लीकेशन नंबर, तो दोस्तों आपके पास एक या दो दिन में आपको जैसे कि पता चल जाता है कि आपका कार्ड अप्रूव्ड हुआ है या रिजेक्ट हुआ है। तो दोस्तों जब आपका कार्ड अप्रूव्ड हो जाता है, अगर आपका हाई सिबिल स्कोर है तो दोस्तों आपका जो है यहाँ पर वीडियो केवाईसी का प्रोसेस ऑनलाइन हो जाता है। अगर मान लीजिए आपका जो है सिबिल स्कोर थोड़ा सा डाउन है तो उस केस में, या फिर मान लीजिए कि आपने कोई क्रेडिट कार्ड पहले नहीं ले रखा है तो उस केस में आपकी जो केवाईसी है वो यहाँ पर फिजिकली तौर पर भी हो सकती है। यानी Axis Bank की तरफ से एक एम्प्लॉय आपका जो है यहाँ पर फिजिकली के वीडियो केवाईसी ना होकर आपके डॉक्यूमेंट्स जो है वेरिफिकेशन करने आपके घर आ सकता है, फिर आपको ब्रांच में बुला सकता है। तो दोस्तों इस तरीके से आपकी वीडियो केवाईसी के जरिए भी यहाँ पर जो है केवाईसी कंप्लीट हो सकती है और आपकी जो है फिजिकल तौर, तौर पर भी यहाँ पर आपकी वीडियो केवाईसी कंप्लीट हो सकती है। तो दोस्तों फिजिकल अगर आपकी केवाईसी होगी तो वहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना पड़ेगा, जिसमें आपका इनकम प्रूफ भी वहाँ पर लग सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आपकी वीडियो केवाईसी हो जाती है, अगर आपका हाई सिबिल स्कोर है तो वहाँ पर आपका इनकम प्रूफ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और दोस्तों यहाँ पर आपकी सिर्फ वीडियो केवाईसी से ही आपका कार्ड अप्रूव्ड हो जाएगा। अगर मान लीजिए दोस्तों आपका ज़्यादा ही बेटर यहाँ पर सिबिल स्कोर है तो हो सकता है आपको वीडियो केवाईसी की ज़रूरत ना भी पड़े और आपका कार्ड ऐसे ही अप्रूव्ड हो जाए और आपके घर पर डिलीवर हो जाए।
तो
दोस्तों यहाँ पर जो सारा खेल होता है वो यहाँ पर आपके सिबिल स्कोर पर ही डिपेंड होता है, क्योंकि सिबिल स्कोर से आपकी क्रेडिट हिस्ट्री निकाल ली जाती है और उसमें देखा जाता है कि आपने कोई यहाँ पर पास्ट में अगर क्रेडिट कार्ड ले रखा है या कोई लोन ले रखा है वो टाइम पर रीपेमेंट कर रखा है, ये जो क्रेडिट कार्ड का बिल है वो टाइम पर रीपेमेंट कर रखा है, तो दोस्तों उससे क्या होता है आपका सिबिल यहाँ पर बेटर होता रहता है और उनको एक पता चल जाता है कि हाँ अगर इसको हम क्रेडिट कार्ड देते हैं तो ये फ्यूचर में क्या फिर ये अपने हमारे क्रेडिट कार्ड को सही से यूज़ कर पाएगा, ठीक है। तो उनको पता चल जाता है, उसी बिहाफ पर वे वीडियो केवाईसी को फिर ज़्यादा यहाँ पर ज़रूरी नहीं समझते हैं और आपका यहाँ पर इसी तरीके से आपका जो क्रेडिट कार्ड है वो ऐसे ही आपके घर पर डिलीवर भी हो जाता है।
तो दोस्तों
तो जब आपके पास ये रेफरेंस नंबर आ जाता है मैसेज में और यहाँ पर इस तरीके से, तो दोस्तों इस नंबर को आपको जो है axis Bank की सीसी ट्रैकर वेबसाइट है, ठीक है, उसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो बना रखी है कैसे आप अपने क्रेडिट कार्ड को ट्रैक करो, तो वहाँ पर जाकर आप दोस्तों इस कार्ड को ट्रैक भी कर सकते हो। तो आपको पता चल जाएगा कि आपका कार्ड कहाँ पर है, जब अप्रूव्ड हो गया है तो कितने टाइम बाद आपका डिलीवर हो जाएगा। तो इस तरीके से आप अपने Axis Bank का neo credit card life time free वाला इसको अप्लाई कर सकते हो।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि इस क्रेडिट कार्ड को आपको कंप्लीट जानकारी मिल गई होगी, यानी कि इसके बेनिफिट, डॉक्यूमेंटेशन, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और कैसे इसे आप अप्लाई करना है। अगर आपने सक्सेसफुल यहाँ पर अप्लाई कर लिया है, आपका कार्ड अप्रूव हो गया, तो कमेंट सेक्शन में जरूर से बताना कितने की आपको लिमिट मिली है। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।